अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, आज की इस वीडियो में आप लोगों को दुपट्टे से scarf बनाना बताऊंगी namaz के लिए। आप ये scarf किसी और फैब्रिक से भी बना सकते हैं, जिसके लिए हमें दो मीटर फैब्रिक की ज़रूरत होगी। तो इस तरह से दुपट्टे को मैं डबल फोल्ड में रखूँगी लेंथ की साइड से, और इसे बिछाते हुए हम यहाँ पे, ये हमारी खुली वाली साइड है और ये बंद वाली साइड है। अब हम इसकी लेंथ मेज़र कर लेते हैं। लेंथ हम पूरी लेंगे, तो यहाँ पर जो हमारी लेंथ है वो थर्टी एट इंचेस है, वो मैं ले ले रही हूँ। थर्टी एट इंचेस को मैं कोने से मिलाते हुए राउंड शेप में बिल्कुल अच्छे से मार्क कर लूँगी। इस तरह से आप किसी भी साइज़ की scarf को बना सकते हैं, बच्चे के लिए भी बड़े के लिए भी। तो वीडियोस को पूरा एंड तक देखें बिना स्किप किए। अगर आपको कोई डाउट होगी तो आप मुझे कमेंट करके पूछ सकते हैं। तो इस तरह से हमारी जो राउंड शेप है वो लग चुकी है, आप देख सकते हैं। अब हम इसकी कटिंग कर लेते हैं। दुपट्टे के साइड से जो हमारी लेस बच रही है वो हम राउंड में अपने लगा लेंगे, घेरे में हमारे जो घेरा आएगी। इस तरह से घेरे की कटिंग के बाद अब हम बचे हुए फैब्रिक से कैप की कटिंग कर लेते हैं। तो कैप के लिए मैं फैब्रिक को डबल फोल्ड में रखी और फोल्ड वाली साइड से हम इसकी लेंथ पे निशान लगाएंगे। लेंथ के लिए हम यहाँ पे साढ़े सात इंच पे मार्क कर रहे हैं, ये बड़ी साइज़ के लिए है, इसलिए अगर बच्चे के लिए बना रहे हैं तो आप यहाँ छः इंच पे लगा सकते हैं। इसकी जो चौड़ाई है मैं साढ़े तीन इंच पे मार्क कर रही हूँ मिडल में। अब हाथों की मदद से हम दोनों साइड पे राउंड शेप दे देंगे। अगर आप बच्चे के लिए बना रहे हैं तो इसकी चौड़ाई तीन इंच ले सकते हैं। इस तरह से राउंड शेप देने के बाद अब हम इसकी कटिंग कर लेंगे। इस तरह से कटिंग के बाद यहाँ पर हम शेप दे देंगे मिलाते हुए बिल्कुल अच्छे से, ताकि हमारा जो कैप है वो परफेक्ट साइज़ में आ जाए। इस तरह से शेप देने के बाद हमारी जो कैप है वो परफेक्ट बन गई है। अब हम यहाँ पे नोज़ पिन की कटिंग कर लेते हैं। नोज़ पिन के लिए मैं चौड़ाई ली हूँ दस इंच और इसकी जो लंबाई है वो मैं बारह इंच पे मार्क कर रही हूँ। तो इस तरह से हम एक बॉक्स तैयार कर लेंगे, लेंथ बारह इंच पे और इसकी जो विड्थ है वो दस इंच पे है। तो स्क्वायर साइज में हम ये इसकी कटिंग कर लेंगे। तो इस तरह से हमारी नोज़ पिन की भी कटिंग हो गई है। अब हम स्टिचिंग कर लेते हैं। स्टिचिंग के लिए जो हमारी खुली वाली साइड थी घेरे की, उसे हम छोटा सा कट लगा लेंगे मिडल में। उसके बाद हम अब कैप को भी डबल फोल्ड करते हुए छोटा सा कट लगा लेंगे। अब हम कैप को इसके ऊपर मिडल से बिठाएंगे। तो इस तरह से खोलने के बाद इसे हम राउंड शेप में मिडल से मिलाते हुए दोनों साइड पे सिलाई लगा लेंगे। तो इस तरह से सिलाई लगने के बाद ये बिल्कुल राउंड शेप पे आ गई है। आप देख सकते हैं हमारी कैप बैठ गई है। अब हम इसे पीछे उल्टी साइड से डबल फोल्ड करेंगे। डबल फोल्ड करने के बाद यहाँ पर हम फिटिंग की सिलाई लगाएंगे, जो हमारे मुंह में राउंड करके शेप बैठेगी। उसके लिए मैं साढ़े दस इंच पे मार्क कर रही हूँ, बड़े के लिए इसलिए साढ़े दस इंच पे मार्क करने के बाद जो हमारी बची हुई फैब्रिक वहाँ पे हम सीधी सिलाई लगा देंगे। तो इस तरह से हमारी जो सिलाई है वो लग गई है। अब यहाँ पे हम चाप की सिलाई लगाएंगे खोलने के बाद। इस तरह से खोलते हुए हम दोनों साइड पे सिलाई लगाएंगे। यहाँ पर मैं दो डोरी लगाऊंगी जो हमारी पीछे सर के पास बांधने में काम आएगी। तो इस तरह से मैं डोरी तैयार करके रखी हूँ दो पीस, जिसकी लेंथ वो सोलह इंच की है। तो ये हम कैप के पास ऐड करेंगे ये दोनों साइड पे।
दूसरी कैप वाली साइड पे भी इस तरह से मोड़ते हुए सिलाई लगा कर आएंगे और यहाँ पे हम डोरी बिठा लेंगे। तो ये सिलाई हम बिल्कुल नीचे की तरफ से स्टार्ट करेंगे और राउंड करते हुए दूसरी तरफ से हम सिल लेंगे। तो इस तरह से आप देख सकते हैं हमारी सिलाई लग गई है। बिल्कुल यहाँ से स्टार्ट करते हुए घुमाते हुए हम दूसरी साइड पे आ गए। अब हम नीचे की साइड सिलाई लगा के डबल फोल्ड में पूरे राउंड में सिलाई लगा लेंगे। तो इस तरह से हमारी सिलाई लग गई है और ये हमारा जो scarf है वो तैयार हो गया है। बिल्कुल अच्छे से आप देख सकते हैं। इस तरह से हमारी जो दो डोरी है वो बिल्कुल परफेक्ट बैठ गई है। ये हम पीछे की तरफ बांधने के लिए दो डोरी लगाए हैं। अब हम अपनी नोज़ पिन तैयार कर लेते हैं। नोज़ पिन के लिए हम तीन साइड पे डबल फोल्ड करते हुए सिलाई लगाएंगे पहले इस तरह से तीन साइड पे, और एक साइड पे हम पहले दो पीस जो हमारी हाफ इंच वाली इलास्टिक आती है वो लेंगे, जिसकी लेंथ यहाँ पे आठ से दस इंच है। ये हम दोनों साइड पे रखेंगे इस तरह से। उसके बाद हम यहाँ ऊपर वाले फोल्ड लगाएंगे। तो इस तरह से आप देख सकते हैं। और नीचे के साइड पे मैं लेस लगा दी हूँ जो हमारी बची हुई थी। Thank you.